Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, जैसा कि आज जो आपका SSC mts का 12 जुलाई का फ़र्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम हो गया दोस्तों, जिसका जो है मैं आपको बिल्कुल 100% एक्यूरेट आंसर के साथ जो है इस वीडियो में बताऊंगा। तो देख लेते हैं कि किस प्रकार के जो है आज आपके 12 जुलाई के फर्स्ट शिफ्ट के एग्ज़ाम में जो है प्रश्न पूछे गए हैं। उससे पहले एक बात और दोस्तों कि जिन्होंने भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो SSC mts से रिलेटेड पल पल की अपडेट के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो है ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो आपका पहला क्वेश्चन आया था कि टी बाला सरस्वती का संबंध ये जो है किस नृत्य से है। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि तंजौर बाला सरस्वती का जो संबंध है ना ये भरतनाट्यम नृत्य से है, तो भरतनाट्यम आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि what is the length of a small intestine, यानी छोटी आंत की जो है लंबाई पूछी गई थी। तो देखिए औसत जो लंबाई होता है ना छोटी आंत का वो आपका 6 से 7 मीटर होता है। वही अगर फुट की बात कर ले तो 20 से 23 फुट का होता है। तो ऑप्शन में आपका मीटर में दिया हुआ था, तो 6 से 7 मीटर आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि प्रो कबड्डी लीग का जो आठवां संस्करण हुआ था इसमें दबंग दिल्ली ने जो है किसे हराया था। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि 2021-22 में जो आपका प्रो कबड्डी लीग का आठवां सीजन हुआ था इसमें दबंग दिल्ली ने जो है पटना पायरेट्स को हराया था, तो पटना पायरेट्स आपका करेक्ट आंसर होगा। यहाँ से एग्जाम में एक प्रश्न और पूछा जाता है कि प्रो कबड्डी लीग की शुरुआत जो है ये कब हुआ था। तो देखिए प्रो कबड्डी लीग की जो शुरुआत है ना ये आपका 2014 में हुआ था और इसका जो प्रथम संस्करण हुआ था वो किसने जीता था, तो जयपुर पिंक पैंथर्स ने जीता था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि भारतीय संविधान में शोषण के विरुद्ध अधिकार यानी राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, इसका जो वर्णन है ना ये कौन से अनुच्छेद में किया गया है। तो देखिए भारतीय संविधान में शोषण के विरुद्ध अधिकार का जो वर्णन है ना ये आपका अनुच्छेद 23 और 24 में किया गया है। तो आपके ऑप्शन में अनुच्छेद 23 दिया हुआ था, तो अनुच्छेद 23 आपका करेक्ट आंसर होगा। बात कर ले अनुच्छेद 23 के बारे में, तो देखिए अनुच्छेद 23 ये कहता है कि मानव तस्करी और बाल श्रम का निषेध, ये जो आपका अनुच्छेद 23 में बताया गया है। अनुच्छेद 24 की बात कर ले तो अनुच्छेद 24 के अकॉर्डिंग जो है किसी भी बच्चे को कारखाने या फिर खा, आ, खान में काम करने के लिए नियोजित नहीं किया जाएगा या फिर 14 वर्ष से कम उम्र के खतर, आ, बच्चों को जो है खतरनाक रोजगार में नहीं लगाया जाएगा। ये जो आपका अनुच्छेद 24 में बताया गया है। इसके अलावा एग्जाम में आपके मौलिक अधिकार से भी प्रश्न पूछे जा रहे हैं, जैसे कि भारत में छः मौलिक अधिकार हैं। छः मौलिक अधिकार कौन-कौन से हैं, तो एक तो आपका समानता का अधिकार हो गया जो कि आपका अनुच्छेद 14 से 18 में है। सेकंड आपका स्वतंत्रता का अधिकार है जो कि आपका आर्टिकल 19 से 22 में है। शोषण के विरुद्ध अधिकार ये जो आपका अनुच्छेद 23 से 24 में है। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार ये जो आपका अनुच्छेद 25 से 28 में है।
शैक्षिक और सांस्कृतिक अधिकार ये जो आपका अनुच्छेद 29 और 30 में है। संवैधानिक उपचार ये जो आपका आर्टिकल 31 में है। तो ये फैक्ट्स भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि मोहिनी अट्टम ये जो है किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि भारत के वर्तमान में आठ शास्त्रीय नृत्य है और यहाँ से प्रश्न लगातार पूछा जा रहा है। तो मोहिनी अट्टम जो है ये आपका केरल राज्य का शास्त्रीय नृत्य है, तो केरल आपका करेक्ट आंसर होगा। बात कर ले अन्य शास्त्रीय नृत्य के बारे में, जैसे कि भरतनाट्यम ये जो आपका तमिलनाडु का शास्त्रीय नृत्य है। कुचिपुड़ी ये जो आपका आंध्र प्रदेश का है। कथकली ये जो आपका केरल का है। ओडिसी ये जो आपका उड़ीसा का है। मणिपुरी ये आपका मणिपुर का है। कथक की बात कर ले तो ये आपका उत्तर प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है। सत्रिया के बारे में अगर पूछा जाए तो ये आपका असम राज्य का शास्त्रीय नृत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि असम में फसल काटने के बाद जो है कौन सा त्यौहार मनाया जाता है। तो देखिए असम में फसल काटने के बाद ये जो आपका बिहू त्यौहार है ना ये मनाया जाता है, तो बिहू त्यौहार आपका करेक्ट आंसर होगा। बात कर ले दक्षिण भारत में फसल कटाई के लिए मनाए जाने वाले प्रमुख त्यौहार का नाम आप देख लीजिए, जैसे कि ओनम त्यौहार ये जो आपका केरल में मनाया जाता है। पोंगंग सॉरी पोंगल त्यौहार के बारे में अगर पूछा जाए तो ये आपका तमिलनाडु में मनाया जाता है। उगादी त्यौहार ये जो आपका कर्नाटक में मनाया जाता है। लोहड़ी की अगर बात कर ले तो ये आपका पंजाब राज्य में मनाया जाता है। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि टोक्यो ओलंपिक 2020 में तलवारबाजी में भारत की तरफ से कौन शामिल हुई थी। तो देखिए टोक्यो ओलंपिक 2020 में तलवारबाजी में जो है भारत के तरफ से ये भवानी देवी जो है शामिल हुई थी, तो भवानी देवी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति ये जो है कहाँ हुआ था। तो देखिए गौतम बुद्ध को ज्ञान की जो प्राप्ति है ना ये बोधि वृक्ष के नीचे बोध गया में हुआ था, तो बोध गया आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा गौतम बुद्ध से भी जो आपके प्रश्न पूछे जा रहे हैं, जैसे कि पूछा जाएगा कि गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ पर हुआ था, तो ये कपिलवस्तु के लुम्बिनी नामक स्थान पे हुआ था। महात्मा बुद्ध के बचपन का नाम पूछा जाता है तो इनके बचपन का जो नाम था वो सिद्धार्थ था। बुद्ध के गृह त्याग की घटना को क्या कहा जाता है, तो महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है। और इन्होंने जो है गृह त्याग कब आ, किस वर्ष में किया था, तो 29 वर्ष की अवस्था में जो है इन्होंने गृह त्याग किया था। बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश ये जो है कहाँ दिया था, तो ये सारनाथ में दिए थे और इन्हें जो है लाइट ऑफ एशिया के नाम से भी जाना जाता है। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता कि अठारह सौ सतासी में कांग्रेस अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे। तो देखिए अठारह सौ सतासी का जो कांग्रेस अधिवेशन हुआ था ना ये आपका मद्रास में हुआ था और इसके जो अध्यक्ष थे ये आपके सैयद बदरुद्दीन तैयबजी थे। तो सैयद बदरुद्दीन तैयबजी आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा एग्जाम में ये भी प्रश्न पूछा जाता है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे, तो ये आपके सैयद बदरुद्दीन तैयबजी थे, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा अठारह सौ पचासी में जो कांग्रेस की स्थापना हुई थी उस समय जो इसके अध्यक्ष कौन थे, तो ये आपके व्योमेश चंद्र बनर्जी थे। और कहाँ पर अध्यक्षता हुई थी, तो ये आपका बम्बई में हुआ था। अठारह सौ छियासी की बात कर ले तो ये आपका कलकत्ता में हुआ था, जिसके अध्यक्ष दादा भाई नौरोजी रहे थे। अठारह सौ अठासी का जो है ये आपका इलाहाबाद में हुआ था, जो कि प्रथम अंग्रेज ये जो आपके अध्यक्ष रहे थे राष्ट्र कांग्रेस का, और ये कौन थे? तो जॉर्ज यूल थे। तो ये आपको ध्यान में रखना है। आगे के शिफ्ट में आपसे पूछा जा सकता है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष कौन थे? तो ये आपके जॉर्ज यूल थे। 1905 में जो आपका बनारस में हुआ था, इसके जो अध्यक्ष है ये गोपाल कृष्ण गोखले थे। 1917 का ये आपका कलकत्ता में हुआ था, जिसके अध्यक्ष जो है ये एनी बेसेंट रही थी, जो कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष रही थी। 1924 का जो है ये आपका बेलगांव, जिसके अध्यक्ष महात्मा गांधी ने किया था। 1925 की बात कर ले तो ये आपका कानपुर में हुआ था, जो कि सरोजनी नायडू ने जो है इसकी अध्यक्षता की थी और ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष थी। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। 1938 का हरिपुरा में हुआ था, जिसकी अध्यक्षता सुभाष चंद्र बोस ने किया था। तो ये फैक्ट्स आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता कि बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण ये जो है किसने करवाया था? तो सबसे पहले तो आप ये जान लीजिए कि बृहदेश्वर मंदिर ये जो है कहाँ पर है? तो ये आपका तमिलनाडु के तंजौर में स्थित एक हिंदू मंदिर है, जो कि आपका ग्यारहवीं सदी के आरंभ में बनाया गया था। और इसका जो निर्माण है ना, ये चोल शासक प्रथम राजा राजा चोल ने करवाया था और इन्हीं के नाम पर जो है इसे राजा राजेश्वर मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। तो ये फैक्ट्स भी आपको ध्यान में रखना है। तो राजा राजा चोल आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि भारत के राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? तो देखिए प्रेसिडेंट का जो टेन्योर है ना, ये पाँच वर्षों का होता है। तो पाँच वर्ष आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि unfinished a memoir is the autobiography of, यानी अनफिनिश्ड ए मेमोयर ये जो है किसकी आत्मकथा है? तो ये प्रियंका चोपड़ा की आत्मकथा है और ये प्रियंका चोपड़ा के द्वारा जो है ये पुस्तक लिखा गया है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता कि प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी पूछी गई थी। तो देखिए प्रायद्वीपीय भारत का जो सबसे लंबी नदी है ना, ये आपका गोदावरी नदी है, जिसकी लंबाई कितनी है तो एक हज़ार चार सौ पैंसठ किलोमीटर है और इसे जो है दक्षिण गंगा के नाम से भी जाना जाता है। एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है कि दक्षिण गंगा के नाम से ये जो है किसे जाना जाता है, तो ये गोदावरी नदी को जाना जाता है। इसके अलावा गोदावरी नदी का जो है कहाँ से निकलता है ये भी पूछा जाता है। तो देखिए मैं आपको बता दूं, गोदावरी नदी जो है ये आपका पश्चिमी घाट में त्र्यंबक पहाड़ी से निकलता है और ये जो आपका महाराष्ट्र में नासिक जिले से गुजरता है और बंगाल की खाड़ी में जो है ये गिरता है। तो ये फैक्ट्स भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि who won best female debut honour at 2021 Paralympic sport award, यानी 2021 पैरालंपिक स्पोर्ट्स अवार्ड में जो है सर्वश्रेष्ठ महिला पदार्पण का जो सम्मान है ना, ये किसने जीता है? तो देखिए 2021 पैरालंपिक में सर्वश्रेष्ठ महिला पदार्पण का जो सम्मान है ना, ये अवनी लेखरा ने जीता है। तो अवनी लेखरा आपका करेक्ट आंसर होगा। और इनका संबंध किस खेल से है? तो पैरा शूटिंग से है। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है।
नेक्स्ट आपका यहाँ पर क्वेश्चन आया था कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में प्रजनन दर पूछी गई थी, यानी फर्टिलिटी रेट पूछा गया था। तो देखिए 2011 की जो जनगणना हुई थी ना, उसमें भारत का जो प्रजनन दर यानी फर्टिलिटी रेट जो रहा था वो 2.4 प्रति महिला रहा था। तो 2.4 प्रति महिला आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि बौद्ध धर्म में चैत्य शब्द ये जो है किस लिए जाना जाता है। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि चैत्य जो है एक बौद्ध या फिर जैन मंदिर है जिसमें एक स्तूप जो है वो समाहित होते हैं। और ये जो आपका चैत्य शब्द है ना, ये आपका प्रार्थना स्थलों के लिए जो है प्रयुक्त किया जाता है। तो प्रार्थना स्थल ऑप्शन में दिया हुआ था, तो ये आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि किसी खिला सॉरी किस खिलाड़ी ने जो है पैराशूटिंग में पैरालंपिक 2020 में जो है स्वर्ण पदक जीता था। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि 2020 पैरालंपिक में ये जो आपका अवनी लेखरा और मनीष नरवाल ने जो है भारत के तरफ से पैराशूटिंग में जो है स्वर्ण पदक जीते थे। तो अवनी लेखरा और मनीष नरवाल आपका करेक्ट आंसर होगा। बात कर ले भारत ने जो है पैरा ओलंपिक में 2020 में कितने पदक जीते थे, तो 19 पदक जीते थे, जिसमें 5 स्वर्ण, 8 रजत और 6 कांस्य पदक जो है शामिल था। और आपको कमेंट करके जवाब देना है दोस्तों कि पैराशूटिंग में सॉरी पैराशूटिंग नहीं, पैरा ओलंपिक 2020 में भारत की रैंक क्या रही थी, ये जो आपको कमेंट करके जरूर जवाब देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि वास्को डी गामा ये जो है किस वर्ष भारत आया था। तो देखिए वास्को डी गामा जो है केरल के कालीकट तट पर ये जो आपका 20 मई चौदह सौ अंठानवे को भारत आया था। तो 20 मई चौदह सौ अंठानवे आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि निम्न सॉरी निम्नलिखित में से कौन से एक प्रसिद्ध सितार वादक है। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि पंडित रविशंकर, अनुष्का शंकर, विलायत खान, निखिल बनर्जी, इमरत खान, अनुपमा भगवत और निशात खान, ये सब जो इन सभी का जो संबंध है ना ये सितार वादक से है। तो आपके ऑप्शन में अनुष्का शंकर दिया हुआ था, तो अनुष्का शंकर आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि इनमें से कौन सा जो है पादप जगत में एक उभयचर है, यानी प्लांट किंगडम का जो है कौन सा एक एम्फीबियंस है। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि एम्फीबियंस क्या होते हैं कि हमारे वह स्पीसीज होते हैं जो पानी और ज़मीन दोनों जगह पर रहता है। तो ये आपका ब्रायोफाइटा जो आपका करेक्ट आंसर होगा। बात कर ले ब्रायोफाइटा के उदाहरण कौन कौन से हैं, तो ये आपका मोसेज, हॉर्नवर्ट्स और लिवरवर्ट्स, ये सब जो आपके ब्रायोफाइटा के उदाहरण है। तो ये फैक्ट्स भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि पदार्थ की पांचवी अवस्था ये जो है किसे कहा जाता है। तो जैसा कि आपको पता है कि मैटर के पांच स्टेट होते हैं। पहला जो स्टेट होता है वो आपका सॉलिड होता है, सेकंड आपका लिक्विड होता है, थर्ड आपका गैस होता है, फोर्थ आपका प्लाज्मा होता है और फिफ्थ जो होता है वो आपका क्या होता है, तो बोस आइंस्टीन कंडेंसेट्स होता है। तो बोस आइंस्टीन कंडेंसेट्स आपका करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता कि श्रीलंका में हाल ही में जो राष्ट्रीय आपातकाल लगा था वह किस राष्ट्रपति ने लगाया था? तो देखिए आपको पता है कि श्रीलंका में अभी बहुत ही दयनीय स्थिति है जिसके कारण राष्ट्रीय आपातकाल लगाया गया था और इसके जो राष्ट्रपति है ना ये गोटबया राजपक्षे के द्वारा लगाया गया था। तो गोटबया राजपक्षे आपका करेक्ट आंसर होगा। तो इतने क्वेश्चन जो है आज मुझे बच्चों के द्वारा मिले थे और एक प्रश्न आपका जो है बेरोजगारी से भी आया था, लेकिन वो प्रश्न एग्जैक्ट तौर पे नहीं मिल पाया कि बेरोजगारी से आपका क्या प्रश्न पूछा गया था। अगर आपको पता है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए तो इसी तरह का रियल कंटेंट पाने के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.